Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. आज के इस वीडियो में हम सब जानेंगे जो हमारी सीरीज चल रही थी एक Crown objective book की। Crown objective book में हम लोगों ने हिस्ट्री का किया था और Geography, इंडियन Geography का किया है। इंडियन Geography में थोड़ा सा बाकी रह गया था, उसे हम लोग अगले पार्ट में किसी वीडियो में करेंगे। आज शुरू कर रहे हैं इंडियन पॉलिटी, भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित। आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, बिहार दरोगा मेंस के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए जो पॉलिटी से मेन मेन पॉइंट है, टॉपिक है, उसे हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो देखेंगे, आज शुरू करेंगे राज्य व्यवस्था में पहला पॉइंट है भारत का संवैधानिक विकास। इससे आपके एग्जाम्स में आने वाले सभी एग्जाम, चाहे वह बिहार दरोगा मेंस का हो, प्री का हो, बिहार एसएससी, राजस्थान पटवारी की हो या NTPC, सभी एग्जाम्स में ये आपको बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो शुरू करेंगे भारत का संवैधानिक विकास से। और शुरू करने से पहले जो लोग अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज का अपडेट आपको समय-समय पे मिलता रहे। साथ ही PDF के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए ग्रुप को ज्वाइन करेंगे। उस ग्रुप पर डेली आपको क्यूज, न्यूज़पेपर और अन्य सभी अपडेट दी जाती है। तो आगे बढ़ते हैं भारत का संवैधानिक विकास में पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था किसके अंतर्गत? भारतीय संविधान सभा का जो गठन हुआ यह हुआ था कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी कब? भारतीय संविधान सभा की स्थापना जो हुई थी 9 दिसंबर 1946 को हुआ था और इस दिन पहले टेम्पररी जो प्रेसिडेंट बनाए गए थे, टेम्पररी अध्यक्ष बनाए गए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को, और 11 दिसंबर को बनाया गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को परमानेंट अध्यक्ष। अगला प्रश्न, भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम प्रस्तुत किया गया था स्वराज पार्टी ने 1934 ईस्वी में किया था। आगे प्रश्न है, 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? अंतरिम सरकार जिसका गठन 1946 में हुआ उसके कार्यपालिका परिषद के उपसभापति थे जवाहरलाल नेहरू। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
आगे प्रश्न है, संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष कौन थे? प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष बनाए गए थे Sardar Patel, option number D. वहीं देखें अन्य ऑप्शन को तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो कि प्रारूप समिति ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे और संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि संचालन समिति के अध्यक्ष थे, नियम समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से कथन संविधान सभा के विषय में सत्य नहीं है? संविधान सभा के विषय में जो सत्य नहीं है उनमें वह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था, वह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम थी, वह बहुदलीय निकाय थी, उसने अनेक समितियों के माध्यम से कार्य किया। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है। तो इन सभी में जो सही नहीं है वह है एक और दो, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्रदान की गई? भारतीय विधानसभा जो है भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस का शक्ति दिया गया था भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे में। अठारह सौ बानवे अधिनियम में ही अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की भी शुरुआत की गई थी। अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की शुरुआत अठारह सौ बानवे के अधिवेशन में किया गया था। अगला प्रश्न, भारत की संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष जो बनाए गए थे वह थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और यह बने थे ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। आगे, इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कैबिनेट मिशन में कुल तीन सदस्य थे और जो उनमें शामिल नहीं थे वह थे विलियम वुड। विलियम वुड का संबंध कैबिनेट मिशन से नहीं है। अन्य सभी पैथिक लॉरेंस, ए वी अलेक्जेंडर और स्टैफोर्ड क्रिप्स थे। कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस में गठित की गई थी। अगला प्रश्न, भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन इनमें से किस में उल्लिखित योजना पर आधारित है? केंद्र और राज्यों के बीच में जो शक्ति विभाजित की गई है यह आधारित है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के तहत। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। आगे, निम्नलिखित में से संविधान सभा की संविधान संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन थे? संघ संविधान समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे Jawaharlal Nehru, option number C.
अगला प्रश्न, सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहां पर हुए अधिवेशन में रखी गई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन का मांग 1936 में फैजपुर अधिवेशन में रखा गया था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आगे, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद ने में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? एक प्रतिनिधि को नियुक्त करने के लिए 10 लाख व्यक्ति पर था। ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था? कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था रेगुलेटिंग एक्ट 1773 और 1774 में कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से संविधान सभा के बारे में गलत कथन कौन सा है? इन सभी में जो गलत कथन है वह है इसका निर्वाचन सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया था, यह गलत है। ऑप्शन नंबर सी। आगे प्रश्न है, सूची एक्स को सूची 22 से सुमेलित करना है। ध्यान देंगे, देखेंगे संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष, संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष बनाए गए थे एच सी मुखर्जी। प्रारूप समिति के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य जो थे के ए मुंशी। राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के सदस्य थे बी टी कृष्णमाचारी और संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। तो इन सभी में सही ऑप्शन जो है वह है ऑप्शन नंबर बी 4312। आगे, संविधान सभा ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में प्रारूप समिति, प्रारूप समिति को ड्राफ्टिंग कमेटी भी कहा जाता है, का गठन कब किया गया था? प्रारूप समिति का गठन हुआ था 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। ऑप्शन नंबर डी। भारतीय इतिहास के संदर्भ में प्रांतों से संविधान सभा के सदस्य, प्रांतों से संविधान सभा के सदस्य जो थे प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित हुए थे। ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान का प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था किसके द्वारा? भारतीय संविधान का जो प्रथम प्रारूप तैयार की गई थी बी एन राव द्वारा। Option number B. भारत का संघीय न्यायालय निम्नलिखित में से किस वर्ष में स्थापित किया गया था? भारत का जो संघीय न्यायालय है यह स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस में। ऑप्शन नंबर बी। भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जो संविधान सभा का उद्घाटन अधिवेशन हुआ था वह 9 दिसंबर को ही थी और उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा।
भारत में उपनिवेशी शासन के संदर्भ में अठारह सौ तिरासी में इल्बर्ट बिल का उद्देश्य था। इल्बर्ट बिल जो था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में भारत में उपनिवेशी शासन के उपरांत लाया गया था और इसका उद्देश्य है जहां तक अदालतों की दंडिक अधिकारिता का संबंध था भारतीय तथा यूरोपीय लोगों को बराबरी पर रोकना। ऑप्शन नंबर ए। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? उद्देश्य प्रस्ताव को पारित किया गया था, लाया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा तेरह दिसंबर को। संविधान गठन होने के बाद नौ दिसंबर को सच्चिदानंद सिन्हा अप्रत्यक्ष रूप से यानी कि अस्थायी अध्यक्ष बने, फिर ग्यारह को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद परमानेंट बने और तेरह दिसंबर को जवाहरलाल नेहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव लाया गया था। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। प्रारूप समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे doctor B R Ambedkar. Option number C. सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, ध्यान देंगे। सूची एक में है नियंत्रण परिषद की स्थापना। नियंत्रण परिषद की स्थापना किया गया था पिट्स का भारतीय अधिनियम सत्रह सौ चौरासी में। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी नियामक अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर में। इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति दी गई चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह में। और गवर्नर जनरल की परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति हुई चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस में। इन सभी पॉइंट को ध्यान रखेंगे तब सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आगे, संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हुआ था? चुनाव हुआ था उन सभी का प्रांतीय सभाओं द्वारा। ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा का कितना समय लगा था? भारतीय संविधान को निर्माण में भारतीय संविधान सभा का कुल समय लगा था दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन। ऑप्शन नंबर ए। एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन भारत में लागू किया गया था उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम द्वारा। वही प्रांत में जो लगाया गया था उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम द्वारा लगाया गया था और उसके बाद उन्नीस सौ पैंतीस अधिनियम में केंद्र में द्वैत शासन लगाया गया। प्रांत में द्वैत शासन के जनक माने जाते हैं लियोनस कार्टियस। ध्यान रखेंगे, लियोनस कार्टियस प्रांत में द्वैत शासन के जनक।
अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के निर्माण से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? इन सभी में जो कथन सही होगा वह है पंडित नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव का जो संविधान सभा द्वारा स्वीकार किया गया था, संविधान के निर्माण पर असर था, उद्देश्य का बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्यों की पूर्ति करती है और संविधान को भारत के लोगों ने आदेशित किया है। इन सभी में सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक दो तीन। केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था? केंद्र में द्वैत शासन स्थापित हुआ भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। अगला प्रश्न, एक निर्वाचित संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव किया गया था किसके द्वारा? भारत के संविधान का निर्माण करने का प्रस्ताव लाया गया था क्रिप्स मिशन द्वारा। क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ क्रिप्स मिशन को लाया गया था 1942 ईस्वी में। अगला, भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक सलाहकार थे B N Rao, option number C. Akhil Bharatiya Mahasangh स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था किसमें? अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान जो यह है शामिल भारत सरकार अधिनियम 1935 में। संविधान सभा द्वारा स्थापित मौलिक अधिकारों और अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? मौलिक अधिकार और अल्पसंख्यक हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे Sardar Patel, option number B. निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ? बर्मा वर्तमान का जो म्यांमार है, वर्तमान का म्यांमार जो भारत से अलग हुआ था government of India act Bharat शासन अधिनियम 1935 के तहत, ऑप्शन नंबर सी। 1919 के भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख विशेषता या विशेषताएं हैं? 1919 के अधिनियम का जो प्रमुख विशेषता है वह है प्रांतों की कार्यकारिणी सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था और केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायी शक्ति का हस्तांतरण। इन सभी में जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और तीन। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान को बनाने हेतु भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन हुए थे? जो संविधान बनाने में कुल दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन लगे, उसमें कुल बारह सभा हुई थी, ऑप्शन नंबर सी।
डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने अन्य सदस्य थे? अंबेडकर की अध्यक्षता में जो प्रारूप समिति के अन्य सदस्य कुल शामिल थे वह थे छः और प्रारूप समिति में कुल थे सात, अध्यक्ष को जोड़कर के सात और सिर्फ सदस्य थे छः। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां किसको दी गई थी? अवशिष्ट शक्तियां जो दी गई थी यह दिया गया था गवर्नर जनरल को। ऑप्शन नंबर सी। 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्वपूर्ण है? 1935 का जो भारतीय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है वह भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है। भारतीय संविधान में सबसे ज़्यादा अगर किसी का प्रभाव है तो यह है 1935 का भारत शासन अधिनियम का। भारतीय विधानपालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई थी किसके द्वारा? द्विसदनीय रूप से बनाया गया 1919 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा। ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन संविधान प्रारूप समिति के सदस्य थे? इन सभी में जो प्रारूप समिति के सदस्य थे उसमें शामिल हैं एन गोपाला स्वामी और अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर। और प्रारूप समिति में कुल सात सदस्य थे जिसमें एक अध्यक्ष और छह अन्य सदस्य थे। प्रारूप समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे बी आर अंबेडकर। निम्नांकित में से कौन सा एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और अस्थायी अवयव नहीं है? इन सभी में जो 1935 के द्वारा स्वीकार नहीं किया गया वह है देश के लिए लिखित संविधान। ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, कथन ए है बेबेल योजना के अनुसार कार्यकारी परिषद में हिंदू और मुस्लिम सदस्यों की संख्या समान होती थी और कारण है बेबेल का विचार था कि ऐसी व्यवस्था से भारत का बंटवारा बच जाता। इन सभी में जो सही है वह कथन सही है पर कारण गलत है। ऑप्शन नंबर सी। आगे, राष्ट्रपति के अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति प्रेरित है। राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। आगे, संविधान पांडुलेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं था? पांडुलेखन समिति जो ड्राफ्टिंग कमेटी है, प्रारूप समिति है, उसी का बात कर रहा है। तो यहाँ पर जो उसके सदस्य नहीं थे वह थे जवाहरलाल नेहरू। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी।
निम्नलिखित में से कौन अगस्त उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में गठित प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का सदस्य नहीं था? जो अंतरिम राष्ट्रीय सरकार गठित किया गया था उन्नीस सौ छियालीस में, उसके सदस्य नहीं थे doctor S Radhakrishnan, option number C. अन्य सभी जो हैं इसमें सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और जगजीवन राम थे। उनमें अगर देखें राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को खाद्य एवं कृषि मंत्री बनाया गया था, जगजीवन राम को श्रम मंत्री और सी राजगोपालाचारी को शिक्षा मंत्री बनाया गया था। आगे, निम्न में से एक भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस की मुख्य विशेषताओं में से नहीं था। उन्नीस सौ पैंतीस की भारत शासन अधिनियम में उसकी विशेषता जो नहीं है, अवशिष्ट विषय प्रांतीय विधायकों को आवंटित किए गए थे। यह है ऑप्शन नंबर बी। यह किया गया था उन्नीस सौ उन्नीस में। संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? अस्थायी अध्यक्ष जो कि ग्यारह दिसंबर को चुने गए थे वह है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जबकि सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी थे, नौ दिसंबर को चुने गए थे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा संविधान सभा के गठन के बारे में सही है? इन सभी में अगर देखेंगे सही कथन तो वह है सामूहिक सहभागिता का भाव उत्पन्न करने के लिए जनता से सुझाव मांगे गए थे और संविधान सभा के सदस्यों का गठन उन्नीस सौ छियालीस के प्रांतीय चुनावों के आधार पर किया गया था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, एक और चार। भारतीय संविधान को अपनाया गया था किसके द्वारा? भारतीय संविधान को अपनाया गया है संवैधानिक सभा द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया कब? जो संविधान सभा है उसे अंगीकृत किया गया है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किए गए शक्तियों का विभाजन इनमें से किसमें उल्लिखित योजना पर आधारित है? केंद्र और राज्यों के बीच में जो शक्ति का विभाजन किया गया है इसका उल्लेख देखने को मिलता है भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में, ऑप्शन नंबर सी। भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकारा? राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकार किया था संविधान सभा ने बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह कब से अंगीकृत किए गए? राजकीय चिन्ह जो हमारा है अशोक स्तंभ, इसे कब अंगीकृत किया गया था? वह है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, ऑप्शन नंबर डी।
बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था कहाँ से? बी आर अंबेडकर का जो संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था वह है बम्बई प्रेसिडेंसी से। बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में हैं कि पश्चिम बंगाल से, पश्चिम बंगाल से वह पहली बार चुनकर आए थे, जबकि संविधान सभा के लिए उन्हें चुना गया था बम्बई प्रेसिडेंसी से। इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। पश्चिम बंगाल उनका संसदीय क्षेत्र था, न कि संविधान सभा से निर्वाचित हुए थे। जिस तरह से वर्तमान में अगर देखें तो नरेंद्र मोदी, उनका संबंध गुजरात राज्य से है, पर वह इलेक्टेड होते हैं कहाँ से? वाराणसी, उत्तर प्रदेश से। इसी तरह से बी आर अंबेडकर का भी हुआ था। अगला प्रश्न, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं। कथन ए है, भारत का संविधान देश की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है और कारण है इसको एक गृहीत संविधान कहा जाता है। उपयुक्त के संदर्भ में निम्न में से कौन एक सत्य है? इन सभी में देखेंगे तो वह है ए और आर दोनों सत्य है, परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? भारतीय संविधान को लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को, ऑप्शन नंबर ए। संविधान निर्मात्री परिषद में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? झंडा समिति के जो अध्यक्ष थे वह है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। यहाँ पर भी आप लोग कंफ्यूजन में रहते हैं कि जे बी कृपलानी, झंडा समिति का अध्यक्ष जे बी कृपलानी नहीं थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। जहाँ तक BPSC और यूपीएससी का जो हमने सेट देखा है और उस बोर्ड के अनुसार जो प्रश्न देखे गए हैं उत्तर वह है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, क्योंकि झंडा समिति दो गठित किए गए थे, दो झंडा समिति गठित किए गए थे, उन दोनों में से कहीं पर भी जे बी कृपलानी का नाम नहीं आता है। तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे और इस कंफ्यूजन से बाहर आएंगे। झंडा समिति दो गठित की गई थी और उनमें से कहीं पर भी जे बी कृपलानी का नाम नहीं आता है। तो निर्मात्री परिषद में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर आप लोग को पुनः फिर भी कंफ्यूजन है तो आप एक बार BPSC जो घटना चक्र है वहां आप देख सकते हैं, हमने वहां पर ऐसा ही देखा है। BPSC यूपीएससी जो बोर्ड है ये कभी नहीं मानता कि झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? यह अधिनियमित किया गया था संविधान सभा द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तृतीय गोलमेज सम्मेलन के विचार विमर्श की परिणति भारत सरकार अधिनियम 1935 के पारित होने के क्रम में हुई। और दूसरा है, भारत सरकार अधिनियम 1935 ने ब्रिटिश भारत के सूबों और भारतीय रियासतों में एक संघ पर आधारित ऑल इंडिया फेडरेशन का गठन उपबंध किया। भारत सरकार अधिनियम 1935 अखिल भारतीय संघ का गठन किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935 में। तो इन सभी में सही है ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था और भारतीय ध्वज के बीच चक्र में कुल इक्कीस नहीं चौबीस तीलियां हैं। राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई लंबाई का अनुपात तीन अनुपात चार है, नहीं चार अनुपात तीन है। चौड़ाई और लंबाई का अनुपात कह रहा है, लंबाई चौड़ाई रहेगा तब ऐसा होगा। तो इन सभी में जो सही है वह है केवल एक, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि 26 जनवरी को संविधान को लागू किया गया था क्योंकि इसी दिन कांग्रेस ने 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, किस वर्ष में जन गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया है? जन गण मन को अपनाया गया था 1950 में, ऑप्शन नंबर सी। संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी किसने? वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने का बात कहा था मौलाना आजाद ने, ऑप्शन नंबर सी। आगे किसने कहा था संविधान सभा कांग्रेस थी और कांग्रेस भारत था? यह कथन है ऑस्टिन का, ऑप्शन नंबर ए। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक राजनैतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए? यह कथन कही गई थी कि कांग्रेस को राजनीतिक दल के रूप में भंग करना है, option number D Mahatma Gandhi ने। आगे प्रश्न है, संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थी? कुल महिला सदस्य थी पंद्रह, ऑप्शन नंबर ए। अपनी राष्ट्रवादी प्रतिक्रिया में भारतीय संविधान के निर्माताओं में अल्पसंख्यकों के हितों तथा भावनाओं के महत्व को कम करके आंका गया है, यह कथन है आइवर जेनिंग्स का, ऑप्शन नंबर डी। तो ये थे भारतीय संविधान से संबंधित कुछ प्रश्न और आगे जो है वह है संविधान का विदेशी स्रोत। आगे बढ़ने से पहले आप लोग का एक कंफ्यूजन दूर कर दूं, इससे पहले हम लोगों ने इंडियन Geography जो किया था उसमें कुछ पार्ट बाकी है, तो लोग उसको हम लोग आगे कुछ वीडियो में देखेंगे। अभी इम्पोर्टेंट होने के कारण, एग्जाम नज़दीक होने के कारण हमने कुछ चुनिंदा टॉपिक पॉलिटी से उठाया है। क्लियर है? आप लोग उसे ये नहीं रखेंगे कि उसे छोड़ दिया गया है, जल्द ही उसे भी कंप्लीट कराया जाएगा। तो शुरू करेंगे संविधान पर विदेशी प्रभाव।
देखेंगे। प्रश्न है, भारत की संघात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? संघात्मक व्यवस्था जो कि लिया गया है कनाडा के संविधान से। अगला प्रश्न, न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था। न्यायिक पुनरावलोकन जो कि लिया गया है बाहरी देश भारत और यूएसए में, जो लिया गया था यूएसए से, पर वो शामिल है भारत और यूएसए दोनों में। ये चीज़ को ध्यान रखेंगे। न्यायिक पुनरावलोकन लिया गया है भारतीय संविधान से, सॉरी अमेरिकी संविधान से, पर वो शामिल है भारत और अमेरिका दोनों में। आगे सूची एक है भारतीय संविधान के मध्य और सूची दो है जिस देश से अपनाया गया के साथ सुमेलित करना है। देखेंगे सूची एक को सूची दो में सुमेलित करें। प्रश्न को थोड़ा छोटा कर रहे हैं ताकि आपको ऑप्शन दिख जाए। मिलाएंगे। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को अपनाया गया था आयरलैंड से। मूल अधिकार ये अमेरिका से लिया गया। संघ राज्य संबंधों की समवर्ती सूची, समवर्ती सूची लिया गया ऑस्ट्रेलिया से। और भारत राज्यों का संघ है तथा संघ में अधिक शक्ति निहित है, यह कनाडा से लिया गया है। सही आंसर इन सभी में है ऑप्शन नंबर डी तीन पाँच एक दो। अगला प्रश्न, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक है संवैधानिक प्रावधान और सूची दो है स्रोत, यह मिलाएंगे। मौलिक अधिकार यह है अमेरिका के अधिकार पत्र से। राज्य के नीति के निर्देशक तत्व आयरिश संविधान से। मंत्रिमंडल सरकार, मंत्रिमंडल सरकार ली गई है ब्रिटिश प्रांत से संविधान से और केंद्र राज्य संबंध कनाडा का संविधान से। ऑप्शन है चार तीन एक दो, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया है कहाँ से? उद्देशिका का विचार जो कि पेश किया गया था जवाहरलाल नेहरू द्वारा तेरह दिसंबर को, और यह लिया गया है यूएसए के संविधान से। उद्देशिका ही वर्तमान प्रियम्बल है। आगे, भारत के संविधान निर्माताओं ने सातवीं अनुसूची में वर्णित समवर्ती सूची की अवधारणा को ग्रहण किया है। जो हमारे संविधान में सातवीं अनुसूची है उसमें तीन सूचियों का वर्णन किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इनमें समवर्ती सूची को लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से।
आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इन सभी में अगर कथन सत्य देखेंगे तो संयुक्त राज्य अमेरिका में सरकार की संघीय प्रणाली है, भारत में सरकार की संघीय और एकात्मक दोनों प्रकार की प्रणाली है और फ्रांस में सरकार की संघीय प्रणाली है। इन सभी में सही है उपरोक्त सभी। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? इन सभी में अगर भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कोई सर्वोच्च है वह है संविधान, उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस बात से भिन्न है कि भारत में, यानी तुलना किया गया है भारतीय भारत और ब्रिटेन की ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से, तो दोनों में भिन्नता यह है कि न्यायिक पुनरावलोकन, भारत में न्यायिक पुनरावलोकन है जबकि ब्रिटिश में नहीं है। न्यायिक पुनरावलोकन या अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न, सूची एक को सूची दो में सुमेलित करना है। सूची एक है संवैधानिक प्रावधान और सूची दो है स्रोत। तो ध्यान देंगे, प्रश्न को छोटा कर रहे हैं ताकि ऑप्शन दिखे। अब देखें, विधि का शासन, विधि का शासन यह लिया गया है इंग्लैंड से, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से, राष्ट्रपति के विचारार्थ राज्यपाल द्वारा विधेयक सुरक्षित रखना कनाडा से, और विस्तृत उभयनिष्ठ सूची यानी कि समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से। इन सभी में जो सही आंसर है दो तीन चार एक, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण जुडिशियल रिव्यू की संकल्पना निम्नलिखित देश से संबंधित है। न्यायिक पुनरीक्षण यह लिया गया है अमेरिका के संविधान से, यूएसए के संविधान से। आगे, भारतीय संविधान में अन्य देशों के संविधानों से कुछ विशेषताओं को लिया गया है। किस देश का राज्य के नीति निर्देशक तत्व के निर्माण में योगदान है? यह है आयरलैंड आयरिश संविधान से। अगर फ्रांस से बात कर लें तो फ्रांस से लिया गया था बंधुत्व, भाईचारा, स्वतंत्रता, ये सभी शब्द को। जापान से बात करें तो जापान से जो लिया गया है उनमें शामिल है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया का सिद्धांत। और अमेरिका से तो सबसे प्रमुख वह है कौन सी? मूल अधिकार। मूल अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय, न्यायिक पुनरावलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, राष्ट्रपति पर महाभियोग, ये सभी लिया गया है अमेरिका के संविधान से। अब आगे, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप से पाया जाता है? वह है संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक है भारत के संविधान के लक्षण और दूसरा है किस देश से गृहीत है। तीन में देखेंगे मूल अधिकार। मूल अधिकार को लिया गया है अमेरिका के संविधान से, भारत में संसदीय प्रणाली यूके के संविधान से, आपात उपबंध, आपात उपबंध को लिया गया है जर्मनी से और राज्य के नीति निर्देशक तत्व लिया गया है आयरलैंड से। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लिया गया है कहाँ से? मौलिक कर्तव्य जो लिया गया है वह है रूस के संविधान से। रूस को पूर्व सोवियत संघ भी कहा जाता है। आगे प्रश्न है कथन ए, भारत का संविधान सबसे अधिक लंबा हो गया है और कारण है मौलिक अधिकारों का अध्याय अमेरिकन संविधान के मॉडल से लिया गया है। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुने। तो इन सभी में जो सही है वह है ऑप्शन नंबर बी, ए और आर दोनों सही है और पर आर ए का सही व्याख्या नहीं। अगला प्रश्न, भारत लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ है? लिखित संविधान का जो प्रारंभ माना जाता है वह है अमेरिका। अमेरिका का संविधान जो है वह लिखित संविधान है और वहीं से प्रारंभ हुई है। आखिरी प्रश्न, भारतीय संविधान में सन्निहित मूल अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? मूल अधिकार की अवधारणा ली गई है अमेरिका से। तो ये थे विदेशी स्रोत से संबंधित कुछ प्रश्न। अब जो आगे टॉपिक है वह है संविधान में अनुच्छेद एवं अनुसूची। इसमें लास्ट तक बने रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला है भारतीय संविधान है, तो भारतीय संविधान में क्या कुल बारह अनुसूचियां। मैं हर प्रश्न के लिए आपको तीन सेकंड का टाइम दूंगा, आप लोग भी आंसर को हल करेंगे और साथ ही आप हमें बताएंगे कि आपके कुल स्कोर्स कितने हैं। दूसरा प्रश्न, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सी एक अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है? दल बदल यानी कि दसवीं अनुसूची। और आप लोग अगर पूरा डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं तो मेरा एक वीडियो ऑब्जेक्ट अपलोड है, आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के देख लेंगे, पॉलिटी बाय Amarjeetsir करके है, उसमें अनुसूची, उद्देशिका, भाग, ये सभी वीडियो अपलोड है, आप लोग उसे एक बार ज़रूर देख लेंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। राष्ट्रपति के सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है विधायिका में नहीं रखा जा सकता, यह प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? इसके सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 117। ठीक है, चौथा नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान के सातवीं अनुसूची की सूची तीन समवर्ती सूची में शामिल शामिल है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दंड प्रक्रिया। पांचवा, भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के बारे में है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भाग ग्यारह और अध्याय एक संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के बारे में बताता है। छठा, सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस अनुसूची में है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सातवीं अनुसूची में शुल्क और कर लगाने का यानी कि टैक्स लगाने का अधिकार है। सातवां, भारत के संविधान के अंतर्गत विषय तथा सूची के बारे में सुमेलित करना है, कौन से विषय किस सूची से संबंधित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर, सॉरी यहाँ पे बोल रहा है सुमेलित नहीं है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी है जो सही आंसर हो जाएगा। और शेयर बाजार समवर्ती सूची, शेयर बाजार समवर्ती सूची नहीं, ये संघ सूची के होते हैं, ठीक है, जबकि वन समवर्ती सूची, डाकघर संघीय सूची और जन स्वास्थ्य राज्य सूची का विषय है। आठवां प्रश्न, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची निम्नलिखित में से किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? यानी कि छठी अनुसूची किस राज्य से संबंधित है? इसका सही आंसर है option number B, Meghalaya, Tripura और मिजोरम, ठीक है, साथ में असम भी, साथ में असम भी संबंधित है, ठीक है। आप लोग एक बार प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को देख लेंगे, उससे कि आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपको प्रश्न हल करने में आसानी होगी, ठीक है। नौवां प्रश्न, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक है संविधान का अनुच्छेद और सूची दो है अंतर्वस्तु। इसके सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद चौवन किससे संबंधित है? भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन। अनुच्छेद पचहत्तर प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति। अनुच्छेद एक सौ पचपन राज्यपाल की नियुक्ति और अनुच्छेद एक सौ चौंसठ राज्य के मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति, ठीक है। दसवां, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारतीय संविधान का भाग नौ किससे? संघ क्षेत्र से। भाग आठ नगरपालिका से। भाग चार ए, सॉरी, सॉरी फ्रेंड्स, इसके सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए, भारतीय संविधान का भाग चार, सॉरी भाग नौ पंचायत से, भारतीय संविधान का भाग आठ संघ क्षेत्र से, भारतीय संविधान का भाग चार ए मूल कर्तव्य से और नौ ए नगर पालिका से। ग्यारहवां प्रश्न, शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था उसे समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया किस संशोधन के द्वारा? ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बयालीसवें संशोधन द्वारा। बारहवां, पंचायती राज विषय किस सूची में शामिल है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, राज्य सूची। तेरह, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना और सही उत्तर चुनना है। सूची एक क्या है और सूची दो क्या है ये देख लेंगे। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, नए राज्य को शामिल करना अनुच्छेद दो, समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह, गिरफ्तारी और निरोध का संरक्षण अनुच्छेद बाईस और राष्ट्रपति का विधेयक को अनुमति देने का अधिकार अनुच्छेद एक सौ ग्यारह। चौदह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? यानी कि कृषि, शिक्षा, पुलिस, रक्षा, ये सभी में कौन से समवर्ती सूची में है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा। अगला, भारतीय संविधान में आरंभ में कितने अनुच्छेद थे? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन सौ पंचानवे। सोलह नंबर, संविधान के अनुसूची छः में इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है? इसका सही आंसर हो जाएगा मणिपुर। सत्रहवां, वित्त विधेयक के बारे में विशेष उपबंध किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद एक सौ सत्रह में वित्त विधेयक, है ना। अठारह, संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र के लिए राज्यसभा में सीटों का आवंटन किया गया? इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, चतुर्थ अनुसूची। उन्नीसवां, पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया जाता है किस अनुच्छेद के अंतर्गत? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस, है ना, भाग नौ। बीसवां, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए प्रशासनिक अधिकरण, अनुच्छेद तीन सौ चौबीस निर्वाचन, अनुच्छेद तीन सौ तीस लोकसभा में के लिए अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति सदस्य का आरक्षण और अनुच्छेद तीन सौ बीस लोक सेवा आयोग के कार्य। फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर करते रहना, बस यही एक रिक्वेस्ट है, ठीक है, जिससे कि आपके द्वारा और भी अन्य लोग जुड़ सके। इक्कीसवां, भारत में वर्तमान संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां।
बाईसवां, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी संस्था और संविधान के अनुच्छेद सुमेलित है? सुमेलित है कौन सी? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारत का निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324। तेईसवां नंबर, भारत के संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पांचवी। चौबीस नंबर, सूची एक को सूची दो में सम्मिलित करना है और सही उत्तर चुनना है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद चौदह समानता का अधिकार, अनुच्छेद छत्तीस नीति निर्देशक तत्व, अनुच्छेद चौहत्तर मंत्रिपरिषद, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन प्रक्रिया। पच्चीस नंबर, भारतीय संविधान में शामिल है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग एवं बारह सूचियां। आप लोग भी आंसर कमेंट करके जरूर बताएंगे, ठीक है। कमेंट करते जाएंगे और जो सजेशन भी होंगे वो बताएंगे और अपने कुल स्कोर भी बताएंगे। छब्बीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का? पुलिस, आपराधिक मामले, रेडियो और टेलीविजन, विदेशी मामले। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आपराधिक मामले। सत्ताईसवां, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में निम्न में से किसका उल्लेख है? राज्य सूची में तो शिक्षा, विद्युत, रेलवे पुलिस और वन, इसमें से कौन सा? इसका सही आंसर है option number C, railway police जो है राज्य सूची के अंतर्गत आता है। अट्ठाईसवां, भारत के संविधान में पांचवीं अनुसूची और छठी अनुसूची के उपबंध निम्नलिखित में से किस लिए किए गए हैं? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनुसूचित जातियों के लिए के हितों के संरक्षण, पांचवी और छठी अनुसूची में अनुसूचित जातियों के लिए। उनतीसवां, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, भारत के संविधान में बीस भाग हैं। नहीं। भारत के संविधान में कुल नब्बे अनु तीन सौ नब्बे अनुच्छेद हैं। नहीं। भारत के संविधान में नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूचियों का संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया। ये बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी। तीसवा, भारत के संविधान के अंतर्गत आर्थिक योजना का विषय है। आर्थिक योजना का विषय कौन है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, समवर्ती सूची। इकतीस, भूमि सुधार के विषय के अंतर्गत आते हैं। भूमि सुधार किस सूची में? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, राज्य सूची। बत्तीस, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का प्रावधान किया गया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन सौ बारह, अखिल भारतीय सेवा अनुच्छेद तीन सौ बारह। तैतीस, विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना संविधान की सातवीं सूची में निम्नलिखित के अंतर्गत सम्मिलित किए गए। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, सूची तीन समवर्ती सूची में, है ना, यानी कि विवाह, विवाह विच्छेद, गोद लेना, ये सभी समवर्ती सूची से संबंधित है। चौंतीसवां, नागरिकता के से संबंधित प्रावधान संविधान के किस भाग में है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भाग दो में। पैंतीस नंबर, राज्य सूची सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुधार प्रदान करने हेतु सम्मिलित किया गया है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नौवीं अनुसूची में संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए, ठीक है। राजभूमि सुधार यानी कि भूमि सुधार किस अनुसूची में? तो नौवीं अनुसूची में। दसवां में दल बदल, है ना, आठवां में भाषा, सातवां में सूची। छत्तीस, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? इसका आंसर आप लोग पटापट करेंगे, है ना। छत्तीस नंबर ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद अड़तालीस, न्यायपालिका एवं कार्यपालिका से पृथक्करण, ये अड़तालीस नहीं है और ये पचास में, ठीक है। न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण अनुच्छेद पचास में, जबकि अनुच्छेद चवालीस की बात करें तो समान नागरिक संहिता सही है, अनुच्छेद चालीस ग्राम पंचायत बिल्कुल सही, और अनुच्छेद उनचालीस से समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता। सैंतीस नंबर, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? सबको पता होगा, ऑप्शन नंबर बी पंचायती राज, जबकि बारह में नगर पालिका। अड़तीस, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, मौलिक कर्तव्य संविधान का भाग छः ए नहीं चार ए में, है ना। शेष देख ले तो नागरिकता संविधान का भाग दो, मौलिक अधिकार संविधान का भाग तीन और राज्य संविधान का भाग चार में। उनचालीस नंबर, सूची एक को सूची दो में सुमेलित करना है, इसका सही उत्तर चुनना है। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सातवीं अनुसूची में क्या है? विधायी शक्तियों का विवरण, यानी कि समवर्ती राज्य और संघ सूची। आठवीं अनुसूची भाषा। नौवीं में, नौवीं में क्या है? कुछ अधिनियमों का विधि मान्यकरण और दसवां में दल बदल। चालीस, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना और सही उत्तर चुनना है। सूची एक के संविधान के अनुच्छेद और सूची दो है विषय, है ना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अनुच्छेद 124 किससे संबंधित है? संघीय न्यायपालिका से। अनुच्छेद पाँच नागरिकता से, अनुच्छेद तीन सौ बावन आकस्मिक प्रावधान और अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस विधायी शक्तियों का वितरण। इकतालीस नंबर, निम्न में से कौन राज्य सूची में है? इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, railway police. Confuse नहीं होना, रेलवे पुलिस रेलवे है सेंट्रल का, पर रेलवे पुलिस राज्य सूची में आता है, ठीक है।
बयालीस नंबर, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक है संविधान की अनुसूची और सूची दो है विषय। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, पहले यहाँ देख लेते तो बयालीस का सी, चौथा किसे राज्यभाषा सॉरी राज्यसभा, छठा जनजातीय क्षेत्र, आठवां भाषा, नौवां भूमि सुधार। तैतालीस नंबर, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, नए राज्यों का गठन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन, नागरिकता भाग दो, मौलिक अधिकार भाग तीन और प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए। चौवालीस नंबर, सूची एक को सूची दो में सुमेलित करना है। सूची एक है संस्थान, सूची दो है अनुच्छेद। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग, कैग का वर्णन अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस, वित्त आयोग अनुच्छेद दो सौ अस्सी, प्रशासनिक अधिकरण अनुच्छेद तीन सौ तेईस, संघ लोक सेवा आयोग अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह। पैंतालीस नंबर, हमारे संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? पंचायत के लिए अनुच्छेद सॉरी भाग नौ, ऑप्शन नंबर ए। छियालीस नंबर, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना और सही उत्तर चुनना है। सूची एक है संविधान के अनुच्छेद और सूची दो है प्रावधान। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अनुच्छेद दो सौ पंद्रह, उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना। अनुच्छेद दो सौ बाईस, किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में अंतरण यानी कि ट्रांसफर। अन, और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस, कुछ रिट निकालने की उच्च न्यायालय की शक्ति। और अनुच्छेद दो सौ सत्ताईस, सभी न्यायालयों के अधीक्षण की शक्ति। मैं बता दूं, रिट जो होते हैं वो कुल पांच प्रकार के रिट शामिल किया जाता है ना और जारी किया जाता है। सैंतालीस, भारतीय संविधान के सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? संघ सूची में इसका सही answer option number D gas. अड़तालीस नंबर, भारतीय संविधान की दी, निम्न दी गई अनुसूचियों में से कौन सी एक राज्य के नामों की सूची तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए पहला। उनचास नंबर, निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी का। बी क्या है? अनुच्छेद अठहत्तर संसद का गठन, ये गलत है। और सी अनुच्छेद एक सौ बानवे संसद सदस्यों के वेतन एवं भत्ते, ओ सॉरी फ्रेंड यहाँ पे सही बोल रहा है तो ये दोनों सही है, ठीक है।
आगे पचास नंबर सुमेलित करना सूची एक और सूची दो को। सूची ए में संविधान की अनुसूची और सूची दो में विषय का बात। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, केंद्र सूची जनगणना, राज्य सूची पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था, समवर्ती सूची जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन, अपशिष्ट विषय अंतरिक्ष अनुसंधान। इक्यावन नंबर, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संवैधानिक संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, वित्त आयोग दो सौ अस्सी, वित्तीय आपात अनुच्छेद तीन सौ साठ, अखिल भारतीय सेवाएं अनुच्छेद तीन सौ बारह। भारत में कुल तीन प्रकार के आपातकाल लागू किए जाते हैं, अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, है ना। बावन नंबर, भारत के संविधान की चौथी अनुसूची विवेचित करती है किसे? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राज्यसभा में स्थानों के आवंटन को। तिरपन नंबर, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर चुनना है। सूची एक है प्रावधान और सूची दो है संविधान के अंतर्गत अनुच्छेद संख्या। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विधि के सम्मुख समानता अनुच्छेद चौदह, कार्य करने का अधिकार अनुच्छेद इकतालीस, कार्य करने के लिए सही और मानवीय स्थितियां अनुच्छेद बयालीस, बच्चों के लिए मुफ्त तथा अनिवार्य शिक्षा अनुच्छेद पैंतालीस। आप लोग एक बार जा कर के अनुसूची का वीडियो जरूर देखेंगे, ठीक है। चौवन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की संघ सूची से संबंधित नहीं है? संघ सूची से, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कृषि, है ना। साथ में रेलवे भी होगा, सॉरी रेलवे नहीं, रेलवे संघ सूची का रेलवे पुलिस रहेगा तब वो राज्य सूची का विषय होगा, है ना। पचपन नंबर, यदि भारत संघ के एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान की किस अनुसूची के लिए वो एक अवश्य संशोधन करना होगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी किसी नए राज्य को बनाना हो तो अनुसूची एक में उसे संशोधित करना होगा। छप्पन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? सही सुमेलित है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संविधान का चौथा क भाग मौलिक कर्तव्य से, है ना। आगे देख ले, अगर संविधान का दूसरा भाग तो दूसरा भाग मौलिक अधिकार से नहीं, नागरिकता से।
तीसरा भाग ये मौलिक अधिकार से, और पांचवा जो है वो किससे, तो अनुसूचित जाति जनजाति के क्षेत्र से, है ना। सत्तावन नंबर, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट के से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मौलिक अधिकार। भाग तीन भारत का संविधान, मौलिक कर्तव्य, भाग चार ए संघ, भाग पाँच आपात उपबंध, भाग अठारह, है ना। उनसठ नंबर फ्रेंड्स, ये ब्लर हो गया, आप लोग टेंशन मत लें, मैं बताता हूँ, है ना। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना और सही उत्तर का चयन करना। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। मैं पढ़ दे रहा हूँ। अनुच्छेद छिहत्तर भारत का महान न्यायवादी, अनुच्छेद 148 भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग, अनुच्छेद पचहत्तर एक केंद्रीय मंत्रियों की नियुक्ति और अनुच्छेद 131 सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार। उनसठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा क्या? ऑप्शन नंबर डी, अधिकरण भाग दस। साठवां प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलित करना है और सही उत्तर का चयन करना है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संविधान का भाग पंद्रह किससे? निर्वाचन से। भाग सोलह कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध, भाग सत्रह आपात उपबंध, सॉरी राजभाषा, और भाग अठारह आपात उपबंध, है ना। भाग पंद्रह में निर्वाचन, भाग सोलह में कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध, भाग सत्रह में राजभाषा और भाग अठारह में आपात उपबंध, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से संविधान से संबंधित कुछ अनुसूची और अनुच्छेद के महत्वपूर्ण प्रश्न थे। उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे कि आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। जय हिंद, धन्यवाद।